महाराश्र राज्य के सामाजिक नाय मंत्री राजकुमार बड़ोले इनकी विधानसबार शेत्रों मूर्गा और जुनी के तहद्धिये तले अंधेरा इस कहावत के जैसा ही इनका मंत्री पत्का कार्यकार दिख रहा है भारतिय जन्ता पार्टी के केनर की सरकार और महारश राज्य की देवेनर सरकार बहुती शोर बाजे के साथ अपनी सरकारगी बड़ी-बड़ी डिंगे हाग कर मिडिया के सामने बता रहे थे कि देश का हर गाउं और कस्वा बिजली के साथ जोड़ दिया गया है लगभग मोर गाउं अरजुनी तासेव से 18 किलो मीटर दूर और मंतिराज कुमार बडोले इनकी निवास स्थान से 11 किलो मीटर दूरी पर परसोनी गाउं हैं यहां पिछले 10 वर्षों से लगभग 25 परिवार निवास कर रहे हैं और यहां गाउं आज भी बिजली विवस्ता से कोंसो दूर है लगभग राज्य महमारिक से 200 बीटर की दूरी पर यहां गाउं यहां पिछले ही साल सरकार की और से पानी की विवस्था की गई है जिसमें गाव में एक पानी का हैंड़ पंप सरकार ने बना गिया है इस गाव में ना रास्ता है ना सीपेज का पानी जाने के लिए नालिया बनी हैं गाउ में अब तक सौचाले की भी विवस्था गाउवालों को मुहया नहीं कराई गई है। आएए देखते हैं कैसे जीवन व्यापन कर रहे हैं गाउवाले। हम लोग इस वक्त मौझूद है परसोडी रयत निव शिवनगर में जहां यहां पिछले दस वर्षों से बसी हुई एक बस्ती है जो कि मोरगाउ अरजुनी तहसिल के तहट आती है। हम जैसा आपको भी बताए है कि इस गाउ में अभी तक के बिजली बिजली नहीं पहुँच पाई है। है और उनको क्या- stelltouse और किस तरीके से अनका computer हुई है जब कि इस गाउ में लगबक 200 मीटर दूर हाइव है और यह वाटर रेन नहीं है और साथ यह सड़के नहीं है इस गाउ में हमारी गाड़ी बहुत बहुत ही मुश्किल से वह 200 मिटर का फासला तय कर पाई है अब जानने का प्रैस करते हम इस गाउ के कुछ लोगों से बताईए क्या नाम है आपका क्यों से वर्ष इस गाउ में रहने आए थे 2010 10 में आयते अच्छा जब इस गाउं में बजली नहीं है अभी हमने देखा कि इस गाउं में को सदूर बढ़ाल नाली हो गई है पीने का पानी आगे आपके गाउ में पीने का पानी आपके गाउंे पाकिसाल में तो रोड भाहर से पानी लाए था याने अभी पानी सुई दा हुई है आपके गाओ में अच्छा बीजले की सुई दा Yakater कि सुईधा सरकार ने मुहिया करा दी तो बिजली क्यों नहीं करा पाई है उसके पिछे का कोई कारान आपको बताए में सीबी विभागवालों ने नहीं नहीं कुछ नहीं बताए अच्छा अब हम जानने का प्रैस करेंगे जो महिला है यहां जुनको रात में कैसे खाना बना साथ बजे खाना खालेते हैं काफी मुश्किलों का जीवन यहां गाउ के लोग वेतित कर रहे हैं लगबग इस गाउमें कित्ते लोग होंगे बताईए कशीस और ब्रॉप शूर बना हुआ है जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहां गाउ महज मोरगा और जुनी तहसिल से ल दायक जो कि 63 विधान सबाके और खुद सामाजिक न्याय विभाक के मंतरी राज कुमार बडोले इनके विधान सबाक शेत्र का यहाँ गाव है जबकि भाजपा सरकार ने कहा है कि केंद्र में और राज्य में भी हर जगा बिजली मुहया कराई गई है लेकिन यहाँ आज आज बिजली की वज़े से काफी लोगों को परिशानी का सामना करना पड़ता है जानते हैं में लोगों को कैसे बच्चों से पढ़ाई कैसे करते थे आप पढ़ाई के लिए यहां से बहुत दूर जाना पड़ता है चोटे-छोटे बच्चे हमारे जहां अच्आ उन Подबाटके कैसा यहां से पैदल पैदल होते हुए चलना पड़ता है उनको उनको दिक्कत होती है जाने के लिए तो कुस्ट सुविदाए है नहीं स्कूल में कि चलो बस आ गई है और बस में बिटाए और भेज दी है ऐसा कुछ नहीं है याने इस जगह बस भी नहीं है बच्चों को याने इस जगह जो बच्चे पढ़ रहे हैं वह अपना होमवर्क भी ठीक तरीके से नहीं कर पाएगे मैं इस इलाके को पिछड़ा इलाका नहीं बोल सकता क्योंकि हाइवे से यह महस दोसों के मिटर की दूरी पर है और यहां से कोहमारा और नवे गाव बांद यह लगग 17-18 किलोमेटर दूरी पर ही है याने इस इलाके को यह अतिव्यस्ततम इलाका होने के बाउजुद यह गाव पिछड़ा रहे गया है याने भारतिय जंता पार्टी के जो मिनिस्ट है वो देखें उनका कितना इस गाव के तरब ध्यान है जहां बिजली नहीं पहुंच पाई है तो अमेने स्नुजराइक की खबर देखने के लिए आजी प्लेस्टोर से अमेने सिंदी आप डाउनलोड करें और इस चानल को लाइक सब्स्राइब और शेकरना ना भूले थने देख झेए अमें प्लेस्स